Hello everyone and welcome to Mister introdent YouTube channel. आज इस वीडियो में हम public finance के बारे में समझेंगे, उसका मीनिंग, nature, scope और definition की यहाँ पर हम बात करने वाले हैं। क्या objectives होते हैं public finance के, किस तरीके से ये हमारी daily day to day life में इंपॉर्टेंस रखता है, क्या होता है आखिर public finance, सभी चीज़ों को इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। So without wasting much time let us start with the video.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine so you.
देखिए, public finance, हम इस वर्ड से ही हमें समझ में आ रहा है कि जो पब्लिक का जो मनी है या जो आपका जो भी पैसा है उसको गवर्नमेंट किस तरीके से यूज़ करती है, किन किन पॉलिसीज़ में उसे इम्प्लीमेंट करती है, कैसे वो आपसे पैसा लेती है, कैसे कलेक्ट करती है, कैसे उसको एक्सपेंडिचर करती है, उसका ओवरऑल जो मनी से रिलेटेड, जो भी फाइनेंशियल चीज़ों से रिलेटेड जो भी गवर्नमेंट काम करती है या जो गवर्नमेंटल एक्टिविटीज़ होती है उसको हम लोग अंडर public finance पढ़ते हैं। economics का जो स्टूडेंट है, चाहे वो बीए इन economics कर रहा हो, चाहे वो BCom कर रहा हो, या फिर मैनेजमेंट का भी अगर कोई स्टूडेंट है, तो उसके लिए public finance जो टॉपिक है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्योंकि इसी से हमें टैक्सेशन के बारे में पता चलता है, इसी से हमारी जो इकोनॉमी का जो मेजर एक इंपॉर्टेंट एंटिटी है वो है हमारी गवर्नमेंट। गवर्नमेंट किस तरीके से फंक्शन कर रही है, गवर्नमेंट को पैसा कहाँ से मिल रहा है, जो आपके नेता लोग हैं, जो आपके ब्यूरोक्रेट्स हैं, इनको सैलरीज कैसे मिल रही हैं, किस तरीके से ओवरऑल पूरा बजट चल रहा है, क्यों पब्लिक डेप्ट हो रहा है, क्यों सरकार के ऊपर बहुत ज़्यादा कर्जा चल रहा है, या फिर किस तरीके से सरकार चलाई जा रही है, इन सबको जानने के लिए आपको वो public finance तो समझना पड़ेगा ही। और साथ ही साथ अगर आप एक नॉर्मल जो भी इंसान है, एक नॉर्मल सिटीज़न के लिए भी public finance को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उससे उसे पता चलेगा कि किस तरीके के टैक्सेस वो दे रहा है, किन किन चीज़ों में उसका पैसा लग रहा है। सो इस वजह से आपको public finance की नॉलेज होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। Public finance होता क्या है, ये एक ऐसी ब्रांच ऑफ economics है जो गवर्नमेंट की उन एक्टिविटीज़ के अराउंड रिवॉल्व करती है जिसमें मनी इन्वॉल्व होता है, यानी जो फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ ऑफ गवर्नमेंट होती है, चाहे वो लोकल लेवल पे हो, चाहे वो रीजनल लेवल पे हो, नेशनल लेवल पे हो, वो सब हम लोग public finance के अंडर में पढ़ते हैं। किस तरीके से जो गवर्नमेंट है वो आपके मनी रिसोर्सेज का या फिर आपके पैसों का कहाँ पर किस तरीके से कि, किस किस समय पर इस्तेमाल कर रही है, इन्हीं सब चीज़ों को हम लोग public finance में पढ़ते हैं। Definition of public finance हम देखेंगे। Public finance is the field of economics that explores the ways in which the governments at all levels raise and spend funds to finance public projects and services. किस तरीके से आपकी जो भी सर्विसेज आपको गवर्नमेंट दे रही है या फिर जो भी आपकी रोड्स बन रही हैं या ओवरऑल जो भी डेवलपमेंट हो रहा है, उन सब में एक क्या रोल है गवर्नमेंट का, किस तरीके से वो ओवरऑल टैक्सेशन ले रही है, कैसे आपके पैसे को गवर्नमेंट यूज़ कर रही है, इन्हीं सब चीज़ों को हम लोग public finance में ये पढ़ते हैं।
हम लोग देखेंगे कुछ दो और इंपॉर्टेंट definition है, जैसे डाल्टन ने बोला है public finance is concern with the income and expenditure of public authorities, यानी जो पब्लिक फिगर है या जो गवर्नमेंट है बेसिकली वो उसकी क्या कमाई है और किस किस चीज़ पे वो खर्चा करती है। जब हम लोग इसकी बात करते हैं तो हम लोग public finance की बात करते हैं। इसके बाद फिंडले श्रीरस ने बोला है The study of the principles underlying the spending and raising of funds by public authorities is the public finance. Basic जो आइडिया है वो क्या है कि सरकार कैसे कमा रही है और सरकार किस पर खर्च कर रही है, किस तरीके से खर्च कर रही है, इन्हीं सब चीज़ों को हम लोग public finance में समझते हैं। देखिए public finance का nature क्या है या फिर उसका scope क्या है, इसको जानने से पहले हम लोग थोड़ा सा इसके कंपोनेंट्स के बारे में जानेंगे कि आखिर public finance के अंडर में हम लोग मेन जो अ, किन बातों पर या किन ऐसे टॉपिक्स पर हम लोग डिस्कशन करते हैं जो कि सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। सबसे पहले आपका पब्लिक रिवेन्यू, यानी किस तरीके से सरकार पैसा कमा रही है, क्या सोर्सेज है, टैक्स से कमा रही है, फाइन से कमा रही है, लाइसेंस देने से, या अलग-अलग जो, अ, नॉन टैक्स रिवेन्यूज़ होते हैं आपके। एक तो टैक्सेशन जो आपका direct indirect income tax, sales tax, property tax, ये होता है सरकार की कमाई का। और भी सरकार के बहुत सारे, सरकार शेयर, अ, मार्केट में इन्वेस्ट करती है या अलग-अलग कंपनीज में इन्वेस्ट करती है, अलग-अलग चीज़ों में इन्वेस्ट करती है, या, अ, दूसरे देशों से कुछ ना कुछ आप कह सकते हैं दूसरी ही देशों की डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट करती है जहाँ से रिटर्न्स आते हैं। तो ओवरऑल कहीं ना कहीं से सरकार कमा रही होती है। तो इन सभी चीज़ों को हम लोग public finance के अंदर पढ़ते हैं। फिर पब्लिक एक्सपेंडिचर क्या होता है कि सरकार किन किन चीज़ों पे खर्चा कर रही है, कौन से ऐसे प्रोग्राम्स है, कौन सी ऐसी योजनाएं हैं वेलफेयर के लिए जो सरकार कर रही है, या फिर आपके डिफेंस के लिए क्या कर रही है, आपके एजुकेशन के लिए क्या कर रही है, हेल्थ के लिए क्या कर रही है, कौन सी इंफ्रास्ट्रक्चर या रोड्स बना रही है, कैसे सोशल वेलफेयर कर रही है, इन सभी चीज़ों को हम लोग पब्लिक एक्सपेंडिचर में पढ़ते हैं। फिर पब्लिक डेप्ट क्या होता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका public finance का, कि सरकार को, अ, कई बार क्या होता है कि एक जो जैसे कोई कंट्री है, आप किसी भी कंट्री की अगर आप बात करें तो कहीं ना कहीं तो डेप्ट में होती ही है। आज के मॉडर्न टाइम पे कोई भी कंट्री इतनी सफिशिएंट नहीं है कि वो अपना पूरा, अ, जो देश है वो पूरा चला ले अपना एक ही बार में, उसके पास बहुत ज़्यादा पैसा हो। मैक्सिमम जो कंट्रीज़ है, अगर हम इंडिया की भी बात करें तो इंडिया पे भी इंटरनेशनल डेप्ट बहुत ज़्यादा है। कई स्टेट्स पे अलग-अलग तरीके का डेप्ट है, किसी दूसरी कंट्री से बहुत ज़्यादा इंडिया में, अ, आप कह सकते हैं मनी जो है ये वो बोरो किया गया है, जिसको गवर्नमेंट क्या करती है, ये अपने डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स में यूज़ करती रहती है और साथ ही साथ साथ, अ, जो रिटर्न्स है या जो इंटरेस्ट के साथ में इन पैसों को चुकाती भी रहती है। तो किस तरीके से आपका पैसा बोरो किया जा रहा है, किस तरीके से इसे रिटर्न किया जाता है दूसरे देशों को, इन सब चीज़ों को भी हम लोग public finance में पढ़ते हैं।
अब देखिए यहाँ पर हम लोग scope of public finance देखेंगे। कंपोनेंट scope ऑलमोस्ट सेम ही चीज़ हो गई। scope का मतलब भी क्या होता है कि हम लोग आखिर इस सब्जेक्ट के अंदर क्या-क्या चीज़ें पढ़ते हैं। पब्लिक इनकम के बारे में पढ़ते हैं, यानी किस तरीके से सरकार कमाती है, सरकार के इनकम के सोर्सेज क्या है, क्या वो टैक्स रिवेन्यूज़ है, क्या वो नॉन टैक्स रिवेन्यूज़ है, आखिर कहाँ से पैसा आ रहा है। पब्लिक एक्सपेंडिचर सरकार किस किस चीज़ों पर खर्चा करती है। उसके बाद आता है आपका पब्लिक डेप्थ। पब्लिक डेप्थ यानी सरकार कहाँ कहाँ से सरकार ने बोरो किया हुआ है मनी और कहाँ पर उसे कितना रेट में वो वापस कर रही है। वेलफेयर यानी कौन से ऐसे डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स है जो कि पब्लिक के पैसों पर जो गवर्नमेंट है वो वो चला रही है, या फिर किस तरीके से फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन हो रहा है किसी कंट्री में, कैसे देश चल रहा है, कैसे इलेक्शंस हो रहे हैं, कैसे ये ओवरऑल मनी पूरा सैलरीज कैसे दी जा रही है गवर्नमेंट जॉब के एम्प्लॉयज़ को, ये सारी चीज़ें भी हम लोग का फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन में आ जाता है। और economics ऑफ स्टेट, पूरा जो स्टेट है उसमें economics कैसे चल रही है, क्या एक्टिविटीज़ हो रही है, इन सभी चीज़ों को हम लोग public finance में पढ़ते हैं। इसके बाद इसी चीज़ को यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर डिटेल में दिखाया गया कि पब्लिक रिवेन्यू में हम लोग tax revenue, non tax revenue, grants, इन सब की बात करते हैं। एक्सपेंडिचर में कहाँ पर एक्सपेंडिचर हो रहा है, डेप्थ को कैसे मैनेज किया जाए, सरकार की फिस्कल पॉलिसी क्या है। फिस्कल पॉलिसी क्या होती है? ऐसी पॉलिसी जहाँ पर टैक्सेशन या फिर पब्लिक एक्सपेंडिचर की मदद से सरकार देश को चलाने की कोशिश करती है। मॉनेटरी पॉलिसी क्या होती है? मॉनेटरी पॉलिसी बेसिकली होती है जो एक जो देश का सेंट्रल बैंक होता है वो देश में कितना क्रेडिट अलाउ कर रहा है, कितना पैसा सर्कुलेशन में रहेगा, वो क्या होता है आपका मॉनेटरी पॉलिसी होता है। और फिस्कल पॉलिसी जो है वो ये पूरी तरीके से सरकार के हाथ में होती है। मॉनेटरी पॉलिसी में ज़्यादा रोल क्या है, सेंट्रल बैंक का होता है, जैसे इंडिया में रिजर्व बैंक का है, लेकिन फिस्कल पॉलिसी में सरकार का ज़्यादा रोल है। जब उसको लगेगा इन्फ्लेशन ज़्यादा हो रहा है या लोगों के पास ज़्यादा पैसा है तो ज़्यादा टैक्स काटेगी, या ज़्यादा अगर लगेगा कि डिप्रेशन आ रहा है, लोगों के पास पैसा कम है या ख़राब स्थिति में है, मार्केट्स बंद हो रहे हैं, तो वो क्या करेगी, टैक्स में छूट देगी, रिबेट देगी। तो ये सारी जो चीज़ें होती है ये सब कौन करता है, आपकी गवर्नमेंट करती है। और यही जो पॉलिसी है या ये जो टूल है इसको हम लोग फिस्कल पॉलिसी कहते हैं। फिस्कल पॉलिसी को हमने अलग-अलग वीडियोस में अपने चैनल पे ऑलरेडी बहुत डीपली डिस्कस किया हुआ है, आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। नेक्स्ट, रिसोर्स एलोकेशन में भी मदद करता है आपका public finance. टैक्सेशन को समझने में ये public finance इंपॉर्टेंट है कि क्या टैक्स है, कौन से टाइप के टैक्सेस होते हैं अलग-अलग। इसी public finance की playlist में आगे हम लोग types of taxes, canons of taxes और अलग-अलग टाइम पे जैसे जीएसटी के बारे में सेपरेटली हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। पब्लिक इन्वेस्टमेंट के बारे में, यानी कहाँ पर सरकार ने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है आपका इंफ्रास्ट्रक्चर पे, एजुकेशन में, हेल्थ केयर पे, या कौन-कौन से अलग-अलग वेलफेयर प्रोग्राम्स चल रहे हैं, मनरेगा पे कितना सरकार का आप कह सकते हैं इन्वॉल्वमेंट है या फिर कितना पैसा खर्च कर रही है। फाइनेंशियल अलग अलग इंस्टीट्यूशंस बनाती है, जैसे बैंक्स बनाती है या आपका जैसे नाबार्ड बनाया है, या ये सारी चीज़ें भी ये जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये सब आपके पब्लिक के ही तो पैसों पे चल रहा है। ये सारी जो बैंक्स हैं या जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स है या जो आपके इंस्टीट्यूशंस है जो कि सरकार चला रही है, उसका पैसा कहाँ से ला रही है? पैसा पब्लिक से ही आ रहा है। तो ये सब public finance के ही अंदर में हम लोग पढ़ते हैं। इकोनॉमिक स्टेबलाइजेशन किस तरीके से अनएम्प्लॉयमेंट को कंट्रोल कर रही है, किस तरीके से इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर रही है, ये सारी चीज़ें हम लोग public finance के अंडर में पढ़ते हैं। अब public finance के ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, इससे पहले हम लोग देखते हैं कि कई बार क्या होता है कि जो आपके एग्जाम्स होते हैं, सेमेस्टर एग्जाम्स होते हैं कॉलेजेस में, बीए में या BCom में, तो उसमें क्या होता है कि क्वेश्चन आता है what is the nature, meaning and scope of public finance. तो हमने मीनिंग के बारे में बात कर ली है, हमने डेफिनेशंस दो तीन देख ली है यहाँ पर स्टार्टिंग में। और अब हम लोग इसमें थोड़ा सा इसमें एक आता है nature ऑफ public finance. हर एक सब्जेक्ट का, चाहे आप वो मैक्रो इकोनॉमिक्स पढ़े उसमें भी आता है nature ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स या nature ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स, जो कि आपको आंसर राइटिंग में थोड़ा सा आपको वहाँ पर लिखना पड़ता है। तो nature को आप कैसे प्रेजेंट करेंगे? अगेन public finance क्या है, एक सोशल साइंस भी है और एक साइंस भी है। साइंस इस तरीके से है क्योंकि यहाँ पर हम लोग बहुत बड़े-बड़े आप कह सकते हैं कैलकुलेशंस करते हैं, बहुत ज़्यादा साइंटिफिक टेम्पर की ज़रूरत होती है, आपको पता करना होता है कितना बजट है, कितना टैक्स आया, लाखों करोड़ों अरबों की कैलकुलेशंस होती है, आपको सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। तो इस तरीके से ये एक साइंस है और साथ ही साथ आपको वो आइडिया भी होना चाहिए कि किस तरीके से सोसाइटी में कौन सी वेलफेयर प्रोग्राम्स लाने चाहिए, कहाँ पर ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना है, कहाँ पर ज़्यादा एक्सपेंडिचर करना है, इन्फ्लेशन को कैसे कंट्रोल करना है। तो ये एक तरीके की सोशल साइंस भी है। तो public finance का nature कैसा हो गया, both science and social science. इसके अलावा आप पॉजिटिव और नॉर्मेटिव साइंस दोनों कह सकते हो। पॉजिटिव साइंस कैसे? पॉजिटिव साइंस इस तरीके से क्योंकि ये अभी जो सरकार की जो इनकम कितनी हुई है, इस साल कितना इनकम हुआ है, कितना ग्रोथ रेट रहा है, कितनी जीडीपी रही है, ये सारी बातों को भी डिस्कस करता है। आगे हम लोग क्या करें कि सरकार का डेवलपमेंट हो, हो या पैसा बढ़े या किस तरीके से आगे की जो प्लानिंग है वो सारी भी चीज़ें हम लोग public finance में करते हैं। तो ये both positive and normative sciences होती हैं। अब हम लोग देखेंगे ऑब्जेक्टिव्स ऑफ public finance. देखो ऑब्जेक्टिव्स बहुत सीधी सी बात है कि हर एक कंट्री में अलग-अलग ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। कोई कंट्री इन्फ्लेशन को कम करना चाहती है, कोई कंट्री आपका डेवलपमेंट करना चाहती है, कोई कंट्री कैपिटलिस्ट है, कोई कंट्री मिक्स्ड इकोनॉमी है, कोई कंट्री सोशलिस्ट है। तो सबके अपने अपने तरीके हैं खर्च करने के या कमाने के। कुछ कंट्रीज़ में बहुत ज़्यादा टैक्सेशन है और कम पब्लिक एक्सपेंडिचर होता है, कुछ कंट्रीज़ में बहुत ज़्यादा एक्सपेंडिचर है, उतना कमा नहीं पाती है सरकार, या इस तरीके से अलग-अलग। लेकिन जो कुछ बेसिक एम्स है या जो बेसिक ऑब्जेक्टिव्स है वो क्या है, सबसे पहला आपका इकोनॉमिक स्टेबिलिटी। हर एक कंट्री चाहती है कि आ, इन्फ्लेशन जो है वो मिनिमम रहे, अनएम्प्लॉयमेंट ना रहे और अल-, अलग-अलग जो वेरिएबल्स है, जो इम्पोर्टेंट जो वेरिएबल्स है वो थोड़ा सा उनके कंट्री में स्टेबल रहे। साथ में इनकम रीडिस्ट्रीब्यूशन, ये भी हर कंट्री का गोल होता है कि जो गरीब है वो बिल्कुल गरीब ना होता चला जाए और थोड़ा बहुत जो, अ, इनकम इनइक्वालिटीज़ जो हर एक कंट्री में रहती हैं बहुत ज़्यादा लार्ज स्केल पे, उसको थोड़ा बहुत कम किया जा सके। इसके अलावा रिसोर्सेज का एलोकेशन, प्रॉपर रिसोर्सेज का यूज़ हो सके, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एम रहता है हर एक कंट्री में। तो ये कुछ बेसिक ऑब्जेक्टिव्स है, बाकी कंट्री टू कंट्री डिपेंड करता है। कुछ कंट्रीज़ में अलग भी हो सकती है, कहीं पे ज़्यादा इन्फ्लेशन को कन-, अ, कर्ब करने के लिए कोशिश की जा सकती है, कहीं पर अनएम्प्लॉयमेंट को ब-, अ, सॉरी एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाने के लिए कई सारी, अ, चीज़ें करी जा सकती है, ऑब्जेक्टिव्स रखे जाते हो। जैसे इंडिया में एम्प्लॉयमेंट के लिए आपको पता है मनरेगा, अ, की, अ, जो पॉलिसी लाई गई थी, तो उसको इसी चीज़ में ध्यान में रख करके लाया गया था। तो अलग-अलग कंट्रीज़ की अलग-अलग प्रॉब्लम होती है, तो उनके public finance को मैनेज करने के अलग-अलग तरीके होते हैं। इस वीडियो में हम लोग बस इसी इन्हीं चीज़ों को डिस्कस करेंगे। इसके बाद और भी ही इस प्लेलिस्ट में बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं, ये जिसमें हम लोग अलग-अलग चीज़ें public finance में कैसे टैक्सेशन होता है, क्या आपका, अ, अ, अलग-अलग थ्योरीज है, principle of maximum social advantage, या जो आगे जो बहुत सारी ही अलग-अलग हाइपोथेसिस है आपकी पब्लिक एक्सपेंडिचर को हम लोग पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, पब्लिक डेप्थ को और रिवेन्यू कलेक्शन को, फिस्कल पॉलिसी को। सो, अ, आप उसको प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। And thank you for watching.